हलो फ्रेंड्स अत्लामी जाएके मैं आपका वैलकम है आज मैं स्पेशल MP की रेसिपी आपके साथ शेयर कर रहे हूँ भुट्टे का कीस भुट्टे का कीस हम बना तो लेते हैं लेकिन सबका बनाने का तरीका अलग-अलग होता है तो आज आप एक बार मेरे स्टैल से बना कर देखे चटपटा ये भुट्टे का कीस बहुत ही सिंपल है और टेस्ट में भी बेस्ट है तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं ये मैंने दो किलो भुट्टे लिये हैं ये देशी भुट्टे हैं और इसके रेशे निकाल कर मैंना इसे कप्ले से अच्छे से पोच लिया है सभी भुट्टे ग्रेटर से इस तरह से ग्रेट कर लेंगे बुट्टे को गिसने के बाद भी इसमें थोड़ा परपर छिलकों में रह जाता है तो हम क्या करेंगे इस तरह से थाली में गिसेंगे तो जो थोड़ा बहुत भी अंदर का पल्प है वो पाहर थाली में निकल आएगा तो इसी तरीके से हम सभी बुट्टो को ग्रेट कर लेंगे ग्रेटर को भी हम साप कर लेते हैं ग्रेटर में हम इस तरह से पानी डाल देंगे तो जो भी पल्प है इसका सारा थाली में आज जाएगा यह मैंने लगभग एक कप के करीब पानी डाला है इसमें अब इसमें मसाले डालेंगे तो तीन बड़े चमच इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे आते चमच हल्दी वन पोत चमच हींग चार बड़े चमच शक्कर डालेंगे दो बड़े चमच नमक डालेंगे नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डालेंगे अब हम इसमें छोक लगाएंगे तो छोक के लिए तीन बड़े चमच तेल लेंगे अगर आप कब से मेजर्मेंट करना चाहते हैं तो एक कब तेल डालें आप ये बात जरूर ध्यान लखें कि बुट्टे के कीस में तेल जादा होना चाहिए अगर कम रहेगा तो कीस के टेस्ट में अंतर आएगा तेल अच्छे से गरम हो गया है दो बड़े चमच इसमें जीरा डालेंगे आट से दस बारिक कटिवी हरीमेच डालेंगे पांच लोंग डालेंगे लोंग का टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आथ है अब इसमें हम बुट्टे का पल्प डाल देगे इसी धाली में हम थोड़ा सा पानी डाल कर और इसमें डाल देंगे इसमें मेंने लगपक 2 कप पानी डाला है अब हम गेस की फ्लेम तेज करके और इस तरह से कंटीनीउ हिलाते रहेंगे जब तक इसमें वाल ना आ जाए इसे हिलाना अभी बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये पकता है इसमें अच्छे से उबाल आ गया है अब हम गेज की फ्लेम स्लो कर देंगे और इसे एक प्लेट से ढग देंगे और थोड़ी थोड़ी देर में हम इसे चेक करते रहेंगे मतलब हिलाते रहेंगे पांच मिनिट हो गए है एक बार हम चेक कर लेते हैं हमें इसे 20 से 25 मिनिट तक पकाना है और देखिया आसपास इसने तेल छोड़ दिया है यह पुट्टे की किस की परफेक्ट बनने की पहचान है मतलब आप इसे इस तरह से हिलाएंगे तो यह बिल्कुल भी चिपकेगा नही 15 मिनिट हो गए है अब इसमें हम एक निम्बू का रस डालेंगे इसमें धनिया पत्ती डालेंगे और 10 मिनिट हम इसे ढपकर और पका देंगे तो देखें यह हमारा बुट्टे का किस बहुत अच्छे से तयार हो गया है अब अब गेस की फ्लेम बंद कर देंगे और यह जैसे जैसे ठंडा होगा वैसे वैसे यह ड्राय होते जाएगा और एकदम खिला खिला बनेगा कर दो कर दो यह कर दो